इस वायरस के चलते क्योंकि china का उद्योग इस वक्त बंद है, तो लाजमी सी बात है इसका असर बड़े स्तर पर देखने को मिलेगा ही। आज की इस वीडियो में मैं china की नहीं बल्कि इन सब चीज़ों के चलते हमारे देश भारत की अर्थव्यवस्था पर क्या बदलाव देखने को मिल सकता है उस पे बात करूंगी, जिसमें प्रमुख रूप से मैं बताऊंगी कि किस तरह से भारत इस स्थिति का फायदा उठा सकता है और अपनी लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजीज बना सकता है। मेरी कोशिश है कि मैं किसी इकोनॉमिस्ट की तरह नहीं बल्कि बहुत ही सीधी भाषा में आपको सारी बातें बताऊं। दोस्तों, इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर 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 करें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं चीन की आर्थिक मंदी का ग्लोबल लेवल पे क्या प्रभाव है। First of all let me tell you, China is a closed country, तो पता लगाना इतना आसान नहीं है कि इस टाइम कितनी फैक्ट्रीज बंद है। china से इंफॉर्मेशन एक्सेस इतनी ईजिली नहीं मिलता है, पर यह कहने में कोई संदेह नहीं है कि china काफ़ी बड़ा प्रोडक्शन हाउस है, जिसकी वजह से china को हम वर्ल्ड फैक्ट्री बोल सकते हैं। और इस वक्त coronavirus की महामारी के चलते उसकी गति रुकी बराबर है। उदाहरण के तौर पे मोटा मोटा बताऊं तो एक साल में पूरी दुनिया में लगभग तीस करोड़ कंप्यूटर सेल होते हैं। उनमें से नब्बे प्रतिशत यानी कि सत्ताईस करोड़ का प्रोडक्शन होता है china में। तो आपको अंदाजा हो गया होगा कि काम बंद होने से कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है वैश्विक स्तर पर, भले ही वो शटडाउन पार्शियल शटडाउन ही क्यों ना हो। डिमांड, सप्लाई और प्राइस का सीधा फंडा है। डिमांड के अनुसार अगर मार्केट्स में सप्लाई नहीं हो पाएंगी तो प्राइसेस बढ़ जाएंगे और इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई में हल्की वृद्धि देखने को मिल सकती है, खासकर इंडिया में, क्योंकि china से हम काफ़ी पैमाने पे इंपोर्ट्स करते हैं। अब आते हैं मुद्दे पे कि भारत कैसे उठा सकता है china की इस आर्थिक व्यवस्था का फायदा। भारत चीन का पड़ोसी देश होने के साथ साथ एक सक्षम, उभरता, विकासशील देश है। सरकार अगर फायदा उठाने का सोचे तो काफी अवसर china में coronavirus के चलते भारत को मिल सकते हैं। चलो एक एक करके उनको देख लेते हैं। पहला है भारत का मेक इन इंडिया को प्रमोट करना। मेड इन china हम बहुत सी बाजारी चीज़ों पर देखते हैं। सोचिए अगर उसकी जगह उन्हीं चीज़ों पे हमें देखने को मिले मेड इन इंडिया, तो डेफिनेटली अपने देश के लिए हमें बहुत अच्छा महसूस होगा। बस इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए एक कैंपेन है मेक इन इंडिया, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चलाया था। बस अब ज़रूरत है सरकार को इस मुहिम को थोड़ा और पुश करने की।
सरकार को चाहिए कि जिन भी मैन्युफैक्चरिंग इंसेंटिव्स की ज़रूरत होगी इस प्रयास को सफल बनाने के लिए वो सब मुहैया करे। मेड इन china से बचे और मेक इन इंडिया पर फोकस करे और इसे प्रमोट करे। बनेगा इंडिया में, बिकेगा इंडिया में, तो क्यों नहीं बढ़ेगी हमारी आर्थिक व्यवस्था। अब बात करते हैं china से इंडिया में इंपोर्ट होने वाली स्मार्टफोन इंडस्ट्री के बारे में। चाइनीज फोन्स, इस लेबल से बिकने वाला फोन हम सब में से काफी लोगों ने कभी ना कभी जरूर इस्तेमाल किया होगा, मैंने भी किया है। तो क्या ये फोन बने बनाए china से आ रहे हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। china में इन फोन्स के सिर्फ कुछ पार्ट्स का प्रोडक्शन होता है जिनको इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है और इंडिया में होती है इनकी असेंबलिंग, यानी कि उन पार्ट्स को जोड़कर पूरा इस्तेमाल में आने वाला फोन इंडिया में बनाया जाता है। अब आती है बात कैसे हम china की इस समय चल रही स्थिति का फायदा उठा सकते हैं। इस वक्त वायरस के चलते china से फोन्स के पार्ट्स का इंपोर्ट नहीं किया जा रहा। अगर हम लॉन्ग टर्म प्लानिंग की व्यवस्था को देखें और सरकार इसमें निवेश करे और इंडिया में इन पार्ट्स के प्रोडक्शन यूनिट्स को भी बनाया जाए। पार्ट्स को असेंबल करने के लिए हमारे पास असेंबलिंग यूनिट्स तो ऑलरेडी सेट हैं, बस प्रोडक्शन यूनिट्स बनाने हैं, तो हमारी सप्लाई चेन कंप्लीट हो जाएगी और ये सालों साल हमें फ़ायदा दे सकती है। भारत में मोबाइल फ़ोन्स के प्रोडक्शन यूनिट्स बनाने के लिए आप सबकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर शेयर करें। अब देखते हैं कि china और इंडिया की लेबर कॉस्ट में जो फ़र्क है उससे भारत को क्या फ़ायदा हो सकता है। ये पॉइंट जुड़ा है पिछले पॉइंट से। लेबर कॉस्ट की बात करें तो इंडिया की लेबर कॉस्ट china के मुकाबले वन थर्ड है, यानी कि china के बजाय इंडिया में वही काम करना एक तिहाई सस्ता पड़ेगा। अगर कॉस्ट कम है तो क्यों ना इसका फायदा उठाया जाए। और जो कोरोना वायरस से रुके व्यापार की वजह से भारत china से सामान इंपोर्ट नहीं कर पा रहा है, उन सब चीज़ों को हम अपने देश में ही बनाने की व्यवस्था करें। इस कदम का सीधा मतलब है एक तीर से दो निशाने। इन हाउस प्रोडक्शन से विकास में बढ़ोतरी होगी और बेरोजगारी को कम करने के लिए भी कारगर साबित हो सकता है। अगला पॉइंट है ऐसी स्थिति के चलते भारत का विश्व बाजार की नजर में आना। जैसा कि मैंने बताया, china की major economic activities export oriented है। बहुत से देशों में china से सामान जाता है। आप खुद सोचिए कि अगर इस तरह के वायरसेस बार बार china में देखने को मिलेंगे तो डेफिनेटली ग्लोबल इंपोर्टर्स भी अन्य विकल्पों की तलाश करेंगे। उनका रुख इंडिया की तरफ हो सकता है और हमारी सरकार को पूरी तैयारी करनी चाहिए जिससे कि इंडिया इसमें खरा उतर सके।
हमारे पास डेमोग्राफिक डिविडेंड्स हैं, सस्ती लेबर है, ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो कोई रीज़न नहीं है कि हम इन अपॉर्चुनिटीज़ को टैप ना कर सकें। एक और चीज़ जो पक्ष में है वो है कि यू एस के साथ china का ट्रेड वॉर ऑलरेडी चल रहा है। उसको देखते हुए अगर इंडिया को अपॉर्चुनिटी मिलती है तो डेफिनेटली इंडिया को उसकी एडवांटेज उठानी चाहिए और अपने व्यापार का स्तर बढ़ाना चाहिए। मैं ये समझती हूँ कि कहना आसान है और करना मुश्किल, क्योंकि या तो ये सरकार की प्रायोरिटी नहीं है क्योंकि N R C, C A A जैसे ही बिल पास हो रहे हैं, या फिर सरकार उस हाथी की तरह है जो सिचुएशन पे जल्दी रिएक्ट नहीं कर पा रही है। और अगर इसको इस तरह से सोचें कि यही इंडियन डेमोक्रेसी को रोबस्ट बनाती है। डेमोक्रेसी में ग्रोथ आमतौर पर स्लो और स्टीडी ही होती है। यही लोकतंत्र की सुंदरता है और इसी के साथ हमें अपने भारत को आगे बढ़ाना है। तो सोच को एक नई दिशा मिलेगी और हमारे देश की भी शीर्ष देशों में गिनती होगी। दोस्तों, क्या आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी? कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में घंटी भी दबा दीजिए। तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में। अंटिल then अपना और अपनों का ख्याल रखें, उन्हें ढेर सारा प्यार करें।